नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक। आज के Lecture में हम बात करेंगे WIRE GAUGE के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि WIRE GAUGE का क्या Function है। तो दोस्तों बेसिकली हमारा WIRE GAUGE एक मेजरिंग टूल है। ये एक हमारा मेजरिंग टूल होता है जिसका काम हमारा जो वायर होते हैं उसके डायमीटर को मेजर करना होता है। यानी ये मेजर करता है हमारे वायर के डायमीटर को, यानी तार के व्यास को मेजर करने में हेल्प करता है। कैसे करता है इसको अभी हम डिटेल में समझेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों इसके मटेरियल की कि ये किस मटेरियल का बनाया जाता है। दोस्तों बेसिकली ये हमारा स्टील की जो शीट्स होती हैं उनका बनाया जाता है, और क्योंकि इसमें जंग भी लग जाता है इसलिए जंग ना लगे और ये लंबा चले, इसलिए इसको दोस्तों स्टेनलेस स्टील का भी बनाया जाता है। और इसकी अगर थिकनेस की बात करें तो ये बहुत ही पतला होता है। एवरेज में बात करें तो ये दो से तीन एम एम की थिकनेस में पाया जाता है। और दोस्तों अब बात करते हैं हम इसके रेंज की कि ये किस रेंज से किस रेंज के बीच के तार को कैलकुलेट कर सकता है या बता सकता है। बेसिकली इसका जो रेंज होती है वो जीरो पॉइंट हमारी वन एम एम से लेकर दस एम एम तक के जो हमारे डायमीटर होते हैं वायर के, उनको इजीली बता सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़े WIRE GAUGE के बारे में। हम बेसिकली शॉर्ट फॉर्म में WIRE GAUGE कहते हैं, बट इसका दोस्तों एक्चुअल नाम हमारा STANDARD WIRE GAUGE होता है। यह STANDARD WIRE GAUGE. इसकी शेप कैसी हो सकती है, या तो ये सर्कुलर हो सकता है या हाफ सर्कुलर, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप में पाया जाता है। डिपेंड करता है आपको किस रेंज से किस रेंज के बीच में ये हमारा कैलकुलेट करना है। तो दोस्तों हमने इसके इंपॉर्टेंट मटेरियल Function को जाना। अब ये जानते हैं कि ये मेजर कैसे करता है। तो दोस्तों हर वायर जो हमारा WIRE GAUGE होता है उस पे इम्बोज्ड होते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच आप काउंटिंग देख रहे हैं, इनको दोस्तों कहा जाता है गेज नंबर। ये गेज नंबर ही आपको बताएंगे कि आपका जो तार है उसका डायमीटर कितना है। ये आपको डायरेक्टली डायमीटर नहीं बताते, बट ये आपको गेज नंबर बताते हैं। इन गेज नंबर के रिस्पेक्ट में ही आपको आपके वायर का डायमीटर, चाहे एमएम में बात करें या इंच में, पता चल जाता है। कैसे? हर WIRE GAUGE के साथ आता है एक चार्ट। उस चार्ट में हर WIRE GAUGE के अगेंस्ट उसका साइज, STANDARD WIRE GAUGE का साइज एम एम में और इंच में लिखा होता है। जैसे बात कर लें दोस्तों, हमारा अगर एक है WIRE GAUGE का नंबर एक है, मान लीजिए मेरा WIRE GAUGE है, इसका नंबर एक है। अगर आपको ये देखना है मेरा तार इसके अंदर मतलब हमारा फिट बैठ रहा है, एक तो फ्रीली मूव नहीं कर रहा और ना ही बहुत टाइटली मूव कर रहा है, एक स्टैंडर्ड फिट के बाद ही वो इसके अंदर जाता है, तब आप कह सकते हैं कि मेरा अगर एक गेज है, मेरा एक गेज है, तो उसके अगेंस्ट में आपका जो एम एम होगा तो वो seven point three five M M होगा, और अगर आपको ये इंच में देखना है तो ये zero point two eight nine three inch होगा। क्योंकि दोस्तों अब आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी, क्योंकि इसमें जो गेज नंबर है आप देखेंगे वो बढ़ते जा रहे हैं और डायमीटर छोटा होता जा रहा है। तो इससे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जैसे जैसे गेज नंबर बढ़ते हैं, जैसे जैसे गेज नंबर बढ़ते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, वैसे वैसे हमारा डायामीटर कम होता चला जाता है हमारे वायर का। इस चीज़ को आप याद रखेंगे। जैसे कि एक के अगेंस्ट अगर मैं उसका डायमीटर देखूं तो दोस्तों वो 7.35 था, मगर अगर मेरा गेज नंबर बढ़ जाए, 20 हो जाए, तब आप देखेंगे इसका जो डायमीटर है वो कितना कम हो गया। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, क्योंकि आपको ऐसा ना लगे कि भाई आ, हमारा गेज नंबर बढ़ रहा है तो डायमीटर भी बढ़ेगा, ऐसा नहीं है। गेज नंबर बढ़ता है, डायमीटर कम होता है, बहुत सिंपल सी बात है। यही इसके टोटल बारे में था। तो दोस्तों ये था टोटली हमारा WIRE GAUGE के बारे में। Thank You for watching.